हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Neck design के ऊपर और printed suit के ऊपर हमें अपना Neck design बनाना है। तो देखिए उसके लिए मैंने इसकी सलवार की मैचिंग का कपड़ा लिया है, जिसकी लंबाई मैंने देखिए यहाँ पे चौदह इंच ली है और चौड़ाई में मैंने इसको साढ़े चार इंच लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स। और अब देखिए हमें एक और पट्टी ली है मैंने इसके मैचिंग की, इसके कमीज़ के मैचिंग की, जिसको मैं यहाँ देखिए नीचे से इसके ऊपर रख के लगाऊंगी। तो इसको खोल के मैं बताती हूँ इसका मेज़रमेंट कितना लिया है मैंने। मैंने इसको साढ़े तेरह इंच कट किया है और तीन इंच इसकी चौड़ाई है। और जो भी इसके सेंटर में डिज़ाइन था उसको ऐसे फोल्ड करके इसको सिर्फ देखिए यहाँ पे मैंने इसको बना लिया है पट्टी को, और इसको प्रेस अच्छी तरह से आप कर लीजिएगा। अब देखिए इसका मेज़रमेंट जो मैंने लिया है, गैप जो है मेरा एक इंच का है, ठीक है। यानी कि तीन इंच की पट्टी हमें नीचे की ये वाली रेडी करनी है और एक इंच इसके ऊपर लगाना है। तो इस तरह से मैं दोनों तरफ फोल्ड करते हुए कपड़े को लगभग तीन इंच के करीब इसको, इस पट्टी को मैं रेडी करूँगी। और यहाँ पे आप प्रेस कर लीजिए। आप चाहे तो इसके नीचे पेस्टिंग भी लगा सकते हो, बट उसकी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। तो देखिए ये मैंने तीन इंच की पट्टी रेडी की है नीचे वाली, और इसके ऊपर मुझे एक इंच की पट्टी इस तरह से रखनी है और नीचे से हमें इसको ऐसे फोल्ड करके रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। और नीचे से भी मैं इस पट्टी को फोल्ड करूँगी ऐसे, ठीक है फ्रेंड्स। सीधा ही इसको फोल्ड कर लीजिए, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बनेगा ये। तो इसके ऊपर हमें एक इंच का निशान लगाना है नीचे की तरफ, और जो हमारी ऊपर की पट्टी है उसको हम इस तरह से सेट करते हुए यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। देखिए इस ऐसे आपने सेट कर लेना है इसको अच्छे से। तकरीबन आधा इंच इसको नीचे से फोल्ड करते हुए आपने इस पट्टी के ऊपर सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, और ध्यान से आपने पकड़ के पूरा दोनों तरफ गैप आपका इक्वल होना चाहिए और ये एक इंच की पट्टी आपके बिल्कुल सेंटर में आनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि दोनों साइड हमारी नीचे वाली पट्टी का जो मार्जिन है वो एकदम सेम होना चाहिए। अगर आपका इधर उधर हुआ तो आपका डिज़ाइन ख़राब लगेगा दोस्तों, इसीलिए कह रही हूँ कि बहुत ही ध्यान से इस पट्टी को लगाइएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी पट्टी ये सिलाई लग चुकी है, इसके ऊपर पट्टी अटैच हो चुकी है। और अब देखिए इसको हम प्रेस कर लेंगे अच्छे से। प्रेस करने के बाद इसकी लुक कुछ इस तरह से आएगी, बिल्कुल फिनिशिंग से आपके पास ये रेडी होगी। अब देखिए अब हमें कमीज का कपड़ा लेना है जिसके ऊपर हमें इसको अटैच करना है, और इसके सेंटर में मैंने यहाँ पे सिलाई लगाई हुई है और इसके ऊपर मुझे ये Round neck बनाना है। अगर आपको ये बनाना नहीं आता है, कटिंग करना नहीं आता है, तो इसका link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। मैंने इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बनाई हुई है। अब देखिए इसके सेंटर में मैं कट लगाऊंगी छोटा सा, तो इस नेक को इसके ऊपर रखूँगी और तकरीबन यहाँ से डेढ़ इंच का फासला लेते हुए नीचे से तो देखिए साढ़े पाँच इंच मेरी इसकी ब्रॉडनेस है नेक की, सात इंच इसको मैंने रेडी किया नीचे को। डेढ़ इंच करीब इसको रखते हुए ऊपर की तरफ हमें अपनी पट्टी को अटैच करना है। अगर आप ये पट्टी बोट गले पे बना रहे हो तो ऊपर से ही रख लीजिए थोड़ा सा, और इस पट्टी को चौदह से लेकर सोलह इंच तक भी आप रेडी कर सकते हो। तो देखिए मैंने नीचे तक इसको निशान लगा लेना है ताकि जो हमारी पट्टी जो है हिले जुले ना। अब इसके सेंटर में मैं पिनअप कर लूँगी, आप चाहे तो बड़े बखे के साथ इसके ऊपर सिलाई भी लगा सकते हो। देखिए इसको सेंटर में रखते हुए बिल्कुल ऊपर से लेकर नीचे तक इसके ऊपर मैं तीन पिनअप लगा लूँगी। अगर आपके पास पिनअप नहीं है तो आप सुइयाँ लगा लीजिए दो तीन, ये आपका पट्टी जो है बिल्कुल सेट हो जाएगी। देखिए इस तरह से अब यहाँ से हमें किनारे किनारे इसकी सिलाई लगानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, और ये फिनिशिंग की सिलाई होनी चाहिए आपकी। अच्छे से अंदर की तरफ कपड़े को फोल्ड करते हुए यहाँ पे आपने सिलाई लगानी है। धीरे धीरे आप इस प्रोसेस को करोगे। और मैं आपको हर वीडियो में कहती हूँ कि काम स्लो कीजिए बट फिनिशिंग वाला कीजिए। तो देखिए अगर आपकी ये पट्टी थोड़ी सी बाहर निकल रही है, मैं इसको पेचकस की हेल्प के साथ इस नीचे वाले कपड़े को अंदर की तरफ करते हुए यहाँ पे सिलाई लगाऊंगी। और अगर आपको ये हमारा डिज़ाइन थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। तो देखिए ये पट्टी हमारी अटैच हो चुकी है यहाँ पे, और पिनअप को मैं निकाल लूँगी। अब देखिए अब हमें अपना नेक रेडी करना है और इसी के मैचिंग का कपड़ा, सलवार के मैचिंग का कपड़ा मैं यहाँ पे लूँगी और इस कपड़े को इस नेक के बराबर काट लूँगी यहाँ पे। तो देखिए अगर आपका ये नेक प्रेस वाला है तो आप जस्ट चिपका सकते हो अपने नेक को, अदरवाइज़ आपने यहाँ पे बड़े बखे के साथ यहाँ इसके सेंटर में सिलाई लगा लेनी है। तो मैंने ये मेरा पेस्टिंग वाला नेक था इसीलिए मैंने इसको चिपका लिया है। अब आधा इंच का मार्जिन बाहर की तरफ छोड़ते हुए मैं पूरे कपड़े को कट करके यहाँ पे इस तरह से बड़े बखे के साथ सिलाई लगा लूँगी। और ये आपकी अच्छी से सिलाई लगनी चाहिए क्योंकि मैं इसको राइट साइड टर्न करूँगी, उल्टी साइड रख के। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए ये हमारे बड़े बखे के साथ अटैच हो चुकी है। अब इसके सेंटर में भी, मैं नेक के सेंटर में भी यहाँ पे कट लगा लूँगी एक, और इसको देखिए उल्टी साइड से हमें रखना है। देखिए इसके सेंटर में आपने कट लगाना है छोटा सा। और अब देखिए नेक की उल्टी साइड में मैं यहाँ पे बीच में सेंटर में एक निशान लगाऊंगी ताकि मुझे पता चलता रहे कि मेरा सेंटर कहाँ पे है। तो देखिए यहाँ नीचे भी मैं एक निशान लगाऊंगी चौक के साथ। और देखिए इसको मैंने इस तरह से ऊपर सेट करते हुए यहाँ पे रखना है इसको अटैच करके बिल्कुल। अब इसकी किनारे की सिलाई लगानी है और सेंटर में इसके मैं पिनअप कर लूँगी। आप चाहे तो बड़े बखे के साथ इसके सेंटर में सिलाई भी लगा सकते हो पहले।
और इसको मैं अच्छे से पिनअप कर लूँगी ताकि मेरा ये नेक जो है इधर उधर ना हिले जुले सिलाई लगाते वक्त। और इसके ऊपर हमें किनारे की सिलाई लगानी है और ये सिलाई आपने बुकरम के बिल्कुल पास पास लगानी है दोस्तों। और पिनअप को निकालने के बाद आधा इंच का कपड़ा अंदर की तरफ छोड़ते हुए हमें अपना पूरा कपड़ा यहाँ पे कट कर देना है अंदर की तरफ। और कट, कपड़ा कट करने के बाद यहाँ पे हम छोटे छोटे नॉचेस लगा लेंगे, यानी कि छोटे छोटे कट लगा लेंगे ताकि हमें जब हम इसको दूसरी तरफ पलटे राइट साइड तो हमें पलटने में इसको कोई दिक्कत ना आए। तो देखिए कट हमने लगा लिए हैं। इसको राइट साइड टर्न करके यहाँ पे बड़े बक्के के साथ सिलाई लगा लीजिए पहले, ताकि आपको फिनिशिंग की सिलाई लगाने में कोई भी दिक्कत ना आए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं सिलाई लगा लूँगी। अब इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगानी है हमने। यहाँ पे इसकी फिनिशिंग की सिलाई होनी चाहिए आपकी। और आप दोस्तों हमें Instagram page पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर भी मैं अपने डिज़ाइंस की अच्छी अच्छी पिक्स और वीडियोस डालती रहती हूँ। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब जो मैंने यहाँ पे बड़े बक्के के साथ सिलाई लगाई थी उसको पूरे को उधेड़ लूँगी, यानी कि पूरी सिलाई को हम निकाल के मैं इसकी फिनिशिंग दिखाती हूँ आपको। तो देखिए ये हमारा Neck design बन के बिल्कुल रेडी है। अब यहाँ पे देखिए पीछे की तरफ कोई तुरपाई वाला काम भी नहीं है हमारा। और इसके ऊपर हमें buttons लगाने हैं जो कि इस kurti के ऊपर लगे हुए थे ऑलरेडी। तो देखिए ये हमारा Neck design बन के रेडी है। अगर आपको हमारा ये डिज़ाइन पसंद आता है तो प्लीज़ हमारी video को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। और आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगता। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।